हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं STOPLOSS HUNTING के ऊपर और बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल और इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले हम देखेंगे कि STOPLOSS HUNTING है क्या, फिर हम आगे सीखेंगे कि इससे हम कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कैसे अपने आप को बचा सकते हैं। अगर हम सिंपल शब्दों में STOPLOSS HUNTING की बात करें तो बहुत सारे लोग जहां पे स्टॉप लॉस लगाते हैं, मैक्सिमम जहां पे रिटेल ट्रेडर अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं, कई बार क्या होता है कि प्राइस आपका उस पर्टिकुलर लेवल से नीचे आता है या फिर ऊपर जाता है, दोनों कंडीशंस में, बाई या सेल के कंडीशंस में, और स्टॉप लॉस के आपको हिट करता है। सिर्फ वो ऊपर या नीचे इसलिए आता है ताकि आपका STOPLOSS हिट हो सके और कोई दूसरा पर्पस नहीं रहता है, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, STOPLOSS HUNTING. तो आगे हम इस कॉन्सेप्ट को और डिटेल तरीके से समझेंगे और साथ ही साथ अपने आप को इससे कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं वो भी हम समझेंगे। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं। तो यहाँ पे आपको एक पिक्चर दिख रहा होगा। अब यहाँ पे हम समझते हैं कि STOPLOSS HUNTING होता क्या है। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आया और यहाँ पे ये क्या फॉर्म किया है, यहाँ पे आपका एक सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन हुआ है और इसके बाद प्राइस आपका यहाँ से अप साइड की तरफ जाना स्टार्ट कर दिया। अब जब सपोर्ट लेवल फॉर्म करके प्राइस अपसाइड की तरफ जाना स्टार्ट कर दिया तो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, इस लेवल के आसपास जहां से रिवर्सल देखने को मिलता है यहाँ पे वो एंट्री लेंगे, किस तरफ, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब जब एंट्री लेंगे तो स्टॉप लॉस भी लगाएंगे। कई लोग क्या करते हैं, यहाँ पे अपना एसएल रखेंगे, कई लोग थोड़ा सा नीचे यहाँ पे रखेंगे, कई लोग थोड़ा नीचे यहाँ पे, कई लोग यहाँ पे अपना एसएल रखेंगे। यानी डिफरेंट पॉइंट पे यहाँ पे हमें अलग-अलग लोगों का स्टॉप लॉस देखने को मिलेगा। मैक्सिमम स्टॉप लॉस इसी के बीच में हमें देखने को मिलता है। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया, ठीक है, ज़्यादा ऊपर नहीं गया, फिर प्राइस आपका नीचे आया, दोबारा से इस सपोर्ट लेवल के करीब आके प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाना स्टार्ट किया। तो कई सारे लोग पहले बार में ही यहाँ पे एंट्री कर लेते हैं, कई बार लोग सपोर्ट लेवल को रिटेस्ट होने का वेट करते हैं। अब जो लोग यहाँ पे रिटेस्ट होने का वेट किए वो क्या करेंगे, यहाँ से जैसे प्राइस आपका ऊपर गया है यहीं पे वो क्या करेंगे, वापस से एंट्री लेने की कोशिश करेंगे। एंट्री किस तरफ होगा, बाई साइड की तरफ होगा। और यहाँ पे जो भी लोग एंट्री लिए उनका एसएल यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, अलग-अलग पॉइंट पे उनका एसएल बनता हुआ दिखेगा। अब जैसे ही वहाँ पे एंट्री लिए क्या हुआ, प्राइस में हमें ज़बरदस्त फ्लक्चुएशन देखने को मिला और नीचे साइड में लॉन्ग आपका टेल बना दिया है। अब जो भी लोगों का स्टॉप लॉस यहाँ पे है, यहाँ पे, यहाँ पे, जो भी लोग प्रॉफिट बुक नहीं किए हैं, क्या होगा, उनका यहाँ पे एसएल डेफिनेटली हिट हुआ होगा। कोई तरीका नहीं है जिससे आप यहाँ पे एसएल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं अगर इस तरह का फ्लक्चुएशन डाउन साइड में देखने को मिलेगा तो।
तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं STOPLOSS HUNTING, यानी स्टॉप लॉस को हंट किया गया है जानबूझ के, स्टॉप लॉस को जानबूझ के ट्रिगर्ड कराया गया। अब ये होता क्यों है इसको भी समझने की जरूरत है, तभी आप अपने आप को इससे कैसे बचा सकते हैं वो भी समझना है। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया। अब यहाँ पे अगर किसी बड़े प्लेयर्स को मार्केट में एंट्री करना है, उनको 1000 करोड़ 500 करोड़ या फिर उससे ज़्यादा अमाउंट से मार्केट में एंट्री करना है, तो वो क्या करेंगे, वो कोशिश करेंगे कि यहाँ पे जो सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन हुआ है इस सपोर्ट लेवल के पास हमें भी एंट्री मिल जाए, ठीक है। और साथ ही साथ इतने बड़े अमाउंट में एंट्री करने का मतलब है कि प्राइस में 2-3% का फ्लक्चुएशन जरूर आ जाता है, तो 2-3% का उनको स्लिपरेज का भी नुकसान होता है। तो वो ज़्यादा ऊपर पे बाई करके अपना ऑलरेडी नुकसान नहीं करवाएंगे क्योंकि ऑलरेडी उनको स्लिपरेज का नुकसान उठाना पड़ता है। तो वो क्या करेंगे, वो करेंगे कोशिश सपोर्ट लेवल के पास बाई करने का, लेकिन उससे पहले प्राइस सपोर्ट लेवल के पास आना जरूरी है, तभी वो बाई कर पाएंगे। उसके लिए क्या करेंगे, वो प्राइस को नीचे साइड की तरफ लाएंगे, सपोर्ट लेवल के करीब लाएंगे। तो वो कई अटेम्प्ट लेते हैं और कई बार सक्सेसफुल भी होते हैं प्राइस को नीचे लाने में। और प्राइस आपका जब नीचे साइड की तरफ आता है तो क्या करते हैं, एक ही बार वो बहुत सारा पैसा पंप करते हैं जिससे प्राइस में हमें निगेटिव साइड की तरफ फ्लक्चुएशन देखने को मिले। अब जब प्राइस में फ्लक्चुएशन आता है तो जो भी लोगों का एसएल होता है वो एसएल यहाँ पे हिट होता है। जब आपका एसएल हिट होता है तो क्या करते हैं, पोजीशन से ऑटोमेटिक एग्जिट हो जाते हैं, यानी आप मार्केट से बाहर निकल रहे हैं। और यही टाइम होता है जब बड़े प्लेयर्स क्या करते हैं, मार्केट में एंट्री करते हैं। आप मार्केट से बाहर निकल रहे हैं, वो यहाँ पे मार्केट में धड़ाधड़ एंट्री करते हुए चले जाते हैं। और जब इतने बड़े अमाउंट में मार्केट में एंट्री होता है तो थोड़ा बहुत प्राइस आपका ऊपर जाता ही जाता है, वापस से इसके बाद प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट कर देता है और उसके बाद प्राइस आपका कंटिन्यूस ऊपर जाते रहता है। और आपको यहाँ पे प्रॉफिट नहीं होगा क्योंकि आपका एसएल पहले से ही हिट हो गया और एसएल हिट होने के बाद दोबारा कोई हिम्मत नहीं करता एंट्री लेने का। तो इस तरीके से क्या किया जाता है, STOPLOSS HUNTING किया जाता है। अब हमें देखना है कि इससे हम कैसे खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। प्रोटेक्ट करना बहुत मुश्किल है, लेकिन कुछ तरीका है जिसके जरिए आप इससे अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं वो यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। और STOPLOSS HUNTING क्या है, उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए हैं और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका अदानी पोर्ट्स का डेली चार्ट है और इस स्टॉक्स में हमें ज़बरदस्त अपसाइड मोमेंटम भी देखने को मिलता है। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर गया, ऊपर से नीचे आया, फिर यहाँ पे आपका क्या फॉर्म किया, एक आपका सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन किया है। अब जैसे ही प्राइस सपोर्ट लेवल से ऊपर जाना स्टार्ट किए, कई लोग यहाँ पे, यहाँ पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ वो एंट्री करेंगे। जब वो बाई साइड की तरफ एंट्री करेंगे तो एसएल कहाँ पे रखेंगे? कुछ लोग एसएल यही सपोर्ट लेवल के पास रखेंगे, कुछ लोग इससे थोड़ा सा नीचे, कुछ लोग इसके बीच में कहीं पे भी एसएल रखेंगे। यानी ये जो रेंज है इस रेंज के बीच में मल्टीपल हमें स्टॉप लॉस देखने को मिलेगा, क्लस्टर ऑफ स्टॉप लॉस हमें देखने को मिलेगा। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया, ज़्यादा ऊपर नहीं गया, यहाँ से प्राइस आपका वापस से नीचे आना स्टार्ट कर दिया है। और जब वापस से सपोर्ट लेवल करीब आया तो कुछ लोग दोबारा से क्या करेंगे, यहाँ पे जल्दबाजी में फिर से यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री करने की कोशिश करेंगे और उनका भी ऐसा लगभग इसी लेवल के आसपास होगा। अब उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे आया है और जिन भी लोगों ने अपना स्टॉप लॉस लगाया सारा का क्या होगा, एसएल यहाँ पे हिट होगा। अब इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया। अब एसएल हिट होगा, उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया है और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो अच्छा खासा हमें अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला। देख सकते हैं अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला है, लेकिन इस अपसाइड मोमेंटम से बहुत कम रिटेल ट्रेडर को प्रॉफिट हुआ होगा, क्योंकि अगर आपको यहाँ पे एक स्टॉक्स नुकसान दे देता है, एसएल हिट करवा देता है, तो दोबारा वहाँ पे एंट्री करने का हिम्मत नहीं होता। बहुत सारे लोग एंट्री नहीं करते हैं, दूसरा स्टॉक्स फाइंड करते हैं, उसमें ट्रेड करते हैं। लेकिन यहाँ पे आप इस STOPLOSS HUNTING से कैसे बच सकते हैं, सबसे पहले इसके लिए कुछ क्राइटेरिया है कि सबसे पहले आपको अर्ली मार्केट में एंट्री नहीं करना है। जो लेवल है या जो क्राइटेरिया हम लोगों ने सेट किया है प्रीवियस कई वीडियोस हम देखते आ रहे हैं, वही क्राइटेरिया यहाँ पे सेट करना। अर्ली एंट्री करने की कोशिश करेंगे, अर्ली रिवर्सल को प्ले करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे आप ट्रैप में फंस सकते हैं और जो STOPLOSS HUNTING का शिकार है उसमें भी आप फंस सकते हैं। तो पहला पॉइंट है कि आपको अर्ली एंट्री नहीं करना है। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें तो हम लोग क्या बोलते हैं कि कोई भी अगर सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन हुआ है तो पहली बार जब ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करना। जब ये रिटेस्ट होगा तब हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। अब देखिए ये रिटेस्ट हुआ है, लेकिन यहाँ पे हम कैंडल क्लोज होने का वेट करेंगे, अर्ली एंट्री नहीं करेंगे। अगर आप यहाँ पे कैंडल क्लोज होने का वेट करते हैं तो क्या देखते हैं कि यहाँ पे प्राइस आपका अच्छा खासा नीचे साइड की तरफ फ्लक्चुएशन दिखाया है, यानी आप इसके बाद एंट्री करते हैं, यानी आपका जो एंट्री पॉइंट बनता है वो इस लेवल के आसपास आप यहाँ पे एंट्री करते, आप अर्ली एंट्री नहीं करते, थोड़ा सा लेट एंट्री कई बार हो जाता है। लेकिन आप इस तरह के जो STOPLOSS HUNTING होता है जहां पे आपको नुकसान होना डेफिनेट है, इस तरह के नुकसान से आप खुद को बचा सकते हैं। दूसरा है कि आपका जो एसएल रखना है कोई राउंड फिगर के पास नहीं रखना है। राउंड फिगर जो कि आपका फिफ्टीज में हो या फिर हंड्रेड में हो। जैसे यहाँ पे हम क्या करें, सेवन हंड्रेड के आसपास एंट्री ले रहे हैं तो हमें एसएल गलती से भी 700 का नहीं रखना है, ना ही एसएल हमें 650 का रखना है।
650 से 700 के बीच में रख सकते हैं या फिर इससे नीचे रख सकते हैं, या फिर हम एटीआर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि हम आगे स्टडी करेंगे। इसके जरिए भी हम अपने स्टॉप लॉस कितना पॉइंट का रखना वो हमें परफेक्ट आइडिया दे देता है। वन टाइम एटीआर या फिर टू टाइम एटीआर हम जनरली रखते हैं, जो कि आपका एवरेज ट्रू रेंज हमें दिखाता है। ये स्टॉप लॉस रखने का सबसे सटीक तरीका, लेकिन यहाँ पे भी कुछ डिमेरिट्स है, इसको भी हमें कंसीडर करना होगा। तो सबसे पहला क्या है कि आपको अर्ली एंट्री लेने के बारे में नहीं सोचना है और उस लेवल पे हमें अपना स्टॉप लॉस नहीं रखना है जो लेवल के बारे में बहुत सारे लोग जानते हैं या जहां पे आस्क या वेट प्राइस में हमें बहुत ज़्यादा डिमांड या फिर सप्लाई देखने को मिलता है, तो वो सारे लेवल पे स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिल जाते हैं। इसलिए हमें जो स्टॉप लॉस रखना है इन सारे राउंड फिगर से और 50 और 100 वाले फिगर से दूर रखना और अर्ली मार्केट में एंट्री नहीं करना है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि एटीआर का इस्तेमाल हम यहाँ पे कैसे कर सकते हैं, वो भी यहाँ पे हम समझते हैं। अब देखिए एटीआर एक इंडिकेटर है जिसका यहाँ पे हमने काफ़ी आसानी से यूज़ किया। आपके हर एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जो भी आप यूज़ करते हैं एटीआर वहाँ पे आपको मिल जाएगा। जैसे अगर हम यहीं पे एंट्री ले रहे हैं, कोई लोग का अपना तरीका होता है अलग-अलग ट्रेड करने का, तो अगर आप यहाँ पे एंट्री ले रहे हैं तो इस लेवल के आसपास हम देखेंगे कि एटीआर कितने पॉइंट का। अगर आप यहाँ पे एटीआर की बात करें तो एटीआर आ रहा लगभग आपका 34 पॉइंट का। तो यहाँ पे हमें स्टॉप लॉस कितने पॉइंट का रखना होगा, तो कई लोग क्या करते हैं यहाँ पे वन इंटू एटीआर रखते हैं, कई लोग टू इंटू एटीआर अपना एसएल रखते हैं, कई लोग थ्री इंटू एटीआर अपना स्टॉप लॉस रखते हैं। तो आपको जो भी सही लगता है आप रख सकते हैं, लेकिन जनरल जो यूज किया जाता है टू इंटू एटीआर, यानी जितना एटीआर का वैल्यू है उससे डबल हम अपना स्टॉप लॉस रखते हैं। जैसे यहाँ पे 34 है तो 34 इंटू टू करेंगे जो कि आपका हो जाएगा 68 के करीब। तो यहाँ पे हम 68 पॉइंट का अपना स्टॉप लॉस रखेंगे जो कि आपका एक परफेक्ट स्टॉप लॉस हो जाएगा। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है कि आपको एसएल हंटिंग से तो जरूर बता देगा, लेकिन जब मार्केट में रिवर्सल आता है, काफ़ी शार्प रिवर्सल आता है, वहाँ पे आप यहाँ पे ट्रैप में फंस सकते हैं और आपको बिग नुकसान हो सकता है। क्योंकि 68 पॉइंट का एसएल रखने का मतलब है कि मेरा एसएल कितने पॉइंट का है, 700 करीब है, लगभग आपका एट टू नाइन परसेंट का एसएल बन रहा है। तो ये तरीका भी स्टॉप लॉस फाइंड करने का परफेक्ट तरीका नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर आपका by chance stop loss hit हो गया तो आप 8 से 9% के भारी नुकसान में जा सकते हैं। ऑप्शंस में ट्रेड लिए होंगे तो आपको 100% से ज़्यादा का नुकसान हो जाएगा, फ्यूचर्स में भी आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए ये तरीका भी सही नहीं है। तो यहाँ पे हमें क्या करना, अर्ली एंट्री और राउंड फिगर वाले लेवल से बचना है। अगर बाई चांस आपका एसएल हिट हो जाता है अब हमने एटीआर वाला लेवल इसलिए बताया था क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि एटीआर के बेसिस पे रखो तो इस तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। इस तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन उसका अलग प्रॉब्लम है। अगर बाई चांस यहाँ से प्राइस आपका नीचे जाना ही स्टार्ट कर दिया तो क्या होगा, आप तो बहुत बड़े नुकसान में हो जाओगे, फिर उससे आप रिकवर कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और जनरली एटीआर के बेसिस पे आपको तीन परसेंट, पाँच परसेंट इससे कम का आपको एसएल नहीं मिलता है। तो वहाँ पे अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो फिर वहाँ पे एक स्टॉप लॉस जिनको रखना है, जनरली तो रखा नहीं जाता, जिनको रखना है तो वहाँ पे वो तरह का स्टॉप लॉस रखा जाता है एटीआर के बेसिस पे, या फिर ट्रेंड हमें आइडेंटिफाई करना है तो उस बेसिस पे हम अपना वो वाला स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपका एसएल हिट होता है तो कोई दिक्कत नहीं, घबराने वाली बात नहीं है। आपको देखना है कि इसके बाद क्या बायर्स एंट्री कर रहे हैं, बायर्स में स्ट्रेंथ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। अगर बायर्स एंट्री कर रहे हैं, बायर्स में स्ट्रेंथ दिख रहा है तो वापस से हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और अब जो ये लो बना है उससे थोड़ा सा नीचे हम अपना वापस से एसएल रखेंगे। यही एक सटीक एसएल है जहां पे हमारा रिस्क और रिवॉर्ड भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में आएगा। और अगर आप एटीआर के बेसिस पे स्टॉप लॉस रखेंगे तो रिस्क रिवॉर्ड कभी भी आपके फेवर में नहीं आएगा। फिर आप इस पॉइंट को ओमिट करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा, तभी आप ट्रेड ले सकते हैं। और इस पॉइंट को हटाने का मतलब है कि आप बहुत बड़ा गैम्बल कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, उसके जरिए समझने की कोशिश करते हैं। अब ये है आपका भारती एयरटेल का डेली चार्ट। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, अप साइड की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पे प्राइस आपका रुका है, यहाँ पे एक आपका स्टॉपेज बनाया है, सपोर्ट लेवल तो नहीं बोल सकते लेकिन एक रेंज बाउंड मूव बनाया है जहां पे दोबारा एंट्री करने का मौका दिया है लोगों को। तो लोग क्या करेंगे, इस पॉइंट पे क्या करेंगे, अपना एसएल रख के इस लेवल, इस लेवल, इस लेवल, इस लेवल कहीं पे भी अपना एंट्री रख सकते हैं, या फिर एसएल कोई लोग यहाँ पे रखेंगे, कोई लोग इससे थोड़ा सा नीचे इस तरह का एसएल रखेंगे अपना। अब प्राइस यहाँ से ऊपर भी गया, लेकिन ऊपर आने के बाद क्या हुआ, एकाएक हमें नीचे साइड की तरफ फ्लक्चुएशन देखने को मिला है, यानी यहाँ पे आपको टेल देखने को मिला है। जब भी इस तरह का stop loss hunting होता है तो आपको इसी तरह का टेल देखने को मिलेगा, बॉडी पार्ट देखने को हमें नहीं मिलता है। तो यहाँ पे जो भी लोग अपना एसएल रखे होंगे क्या होगा, उनका एसएल यहाँ पे डेफिनेटली हिट हुआ होगा, उससे नहीं बच सकते। अगर आपका एसएल हिट हो गया बाई चांस तो क्या करना, दोबारा प्राइस ऊपर गया, अगर हमें बायर्स में स्ट्रेंथ दिख रहा है तो दोबारा यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ हम एंट्री लेंगे और यहाँ पे जो हमारा लॉस हुआ है, मेन मकसद रहेगा कि लॉस को रिकवर करना है। लॉस को रिकवर कर लिए तो हम मार्केट से यहाँ पे एग्जिट कर लेंगे, निकल जाएंगे, यानी थोड़ा बहुत प्रॉफिट भी बना के हम मार्केट से निकल जाएंगे, यानी तो बहुत सारा क्राइटेरिया जिसके बेसिस पे हम मार्केट से एग्जिट कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा कि stop loss hunting क्या है और इससे हम कैसे अपने आप को बचा सकते हैं, वो भी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह का वीडियो आगे बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।